लाइक, शेर, सब्सक्राइब और ट्लिक अन बेल आइकोन तो नेवर मिस अन अपडेट फ्रम एपेक भी किया और उसे सिखाया भी आखिर कहां से मिली सुष्रुत को सरजरी की प्रेणा और कैसे किया उन्होंने ये इन्वेंशन ऐसे ही सवालों के जवाब हम जानेंगे एपिक पीडिया के आज के विडियो में लगभग 2600 साल पहले वैदिक कालखंड में एक रिशी रहते थे जिनका नाम था सुष्रुत सुष्रुत उत्तर भारत के एक पुरातन और पवित्र शहर काशी में रहते थे जो आज बनारस या वारणासी के नाम से जाना जाता है उस जमाने में ज्यानियों को साधू या महरशी कहा जाता था ऐसे ही एक ज्यानी सुष्रुत भी थे काशी के महराज काशीराज दिवोदास से महरशी सुष्रुत ने मेडिसन का ज्यान प्राप्त किया और वो वैद्य बने एक वैद्य होने के नाते वो उस समय में युद्ध में घायल हुए सैनिकों का इलाज करते थे उन सैनेकों की अवस्था को देख सुश्रुत को सर्जरी की प्रेड़ना मिल जिससे वो सैनेकों के शरीर के तूटे हुए अंग या जखमों को सर्जरी या शल्यक्रिया के द्वारा ठीक कर सके। उस जमाने में किसी अवैद अपराद की शिक्षा के तौर पर अपराधी का नाक काटने का दंड दिया जाता था। सुश्रुत ने राइनोप्लास्टी या नाक की सर्जरी का आविश्कार किया, जिससे वे तूटे हुए नाक को दुबारा रीकंस्ट्रक्ट कर सके। सुश्रुत दुनिया के पहले क्याटराक सर्जन भी थे, जिन्होंने कई लोगों के आँखों के दोश को ठीक किया था। सुश्रुत ने अपने इस अमूल्य ज्यान को विस्तार से एक संस्क्रिट स्क्रिप्ट के रूप में लिखा। सर्जरी की प्रोसीजर बताने वाली यही संस्क्रिट स्क्रिप्टर आयूरवेद के तीन पिलर्ज में से एक है और अथर्व वेद का भी एक खंड है। शुश्रुत संग्यता से पपा चलता है कि शुश्रुत ने कैसे बिना किसी नाइफ के मृच शरीर का डाइसेक्शन और उनका अध्ययन किया। उनका human anatomy का अभ्यास करने का तरीका कुछ इस प्रकार था। वो मृच शरीर को पानी में रखके उसे decompose होने देते थे। और उस decomposing body का समय के साथ अध्ययन करते थे। इसी से उन्होंने शरीर के स्ट्रक्चर का layer by layer निरिक्षन किया। इसी प्रयोक से सुश्रुत को सिजेरियन, abdominal surgeries और brain surgeries जैसी कठिन surgeries का invention करने में सहायता मिली। शुश्रुत संहिता के अध्याए 1.16 में नाक के reconstruction की सर्जरी यानी की rhinoplasty के बारे में विस्तार से बताये गया। राइनोप्लास्टी के अलावा सुश्रुत cataract surgery के लिए भी जाने जाते हैं। शुश्रुत संहिता के एक volume उत्तर तंत्र में इसके बारे में काफी विस्तार से लिखा गया है। ये प्रक्रिया modern surgeons को extra capsular lens extraction के समान लगती है। मगर सुश्रुत ने यही सर्जरी बिना आधुने को करनों के कर दिखाया था, जिससे उनके कौशल्य का पता चलता है। translation के रूप में दुनिया के सामने आए। जिसका नाम था किताब शाशुन अलहिंदी और कितावी सुसुनु। 19 वी शताबदी की शुरुवात में हैसलर ने इस संस्क्रिट स्क्रिप्ट को लाटिन में और म्यूलर ने जर्मन में लिखा। इस प्रकार शुष्रुट संहिता और उसके लेखक महर्शी शुष्रुट को अंतर राष्ट्रे स्तर पर पहचान तो मिली पर समय के साथ-साथ उनका नाम और उनका महत्व पूरी तरह से गुमनामी में खो गया। 1907 में कलकत्ता के कवीराज कुंजलाल ने शुष्रुट संहिता का इंग्लिश में अनुबाद किया पर उस ट्रांसलेशन को उतना रेकेगनेशन नहीं मिली। 20 वी शताबदी में जब दुनिया आयुरुवेद की और एक नए नजरिये से देखने लगी, तब उन्हें महर्शी सुष्रुट के मेडिकल साइन्स और खासकर सरजरी में उनके महत्वपूर्ण योगदान के बारे में पता चला। शुष्रुट संहिता को इंशिंट इंडियन मेडिकल लिट्रेचर के अनेक रत्नों में से एक माना जाता है। पाम लीफ पे लिखी गई सबसे प्राचीन, शुष्रुट संहिताओं में से एक मैनिस्क्रिप्ट लॉस आंजलेस काउंटी म्यूजियम अफ आर्ट में रखी गई है। सुष्रुट ने मीडियवल इंडिया में सरजरी के शास्तर को एक अलग उचाई पर पहुचाया। 600 BCE का वो समय आज Golden Age of Surgery के नाम से जाना जाता है। 2018 में Royal Australasian College of Surgeons ने सुष्रुट का एक पुतला अपने कैंपस में बनवाया। सुष्रुट की इस असमान्य बुद्धी मता से प्रभावित होकर ही American Surgeon Alan Whipple ने कहा। All in all, सुष्रुट must be considered the greatest surgeon of the pre-medieval period। सुष्रुट का मतलब होता है जिनकी ख्याती सब ने सुनी हूँ। महर्शी सुष्रुट ने अपने नाम को सार्थ कर दिखाया। पूरी दुनिया में अपने काम की बज़े से वे प्रसिद तो हुए ही, साथ ही साथ उन्होंने भारतिय मेडिकल नौलिज को बाकी दुनिया के मुकाबले सबसे जादा विक्सित बनाया। भारत के लिए एक राष्ट्र गीत क्यों जरूरी था? जन गन मन में ऐसी क्या खास बात थी कि इसे चुना गया। ऐसे ही सवालों के जवाब हम जानेंगे एपिक पीडिया के अगले वीडियो में। झालों के वीडियो कोुना